हेई, वेल्कम इंटो दा फोर्टी फिफ्थ फंटा आफ केट्सिफलाइ फंटा जो यू नो, आज आप जिस जगर पर रहते हो, आपका एज्रेस कैसा दिखता था और कहां पर था अज से करोडों साल पहले लेट से जुरासिक टाइम पे, जब डाइनोसोर्स रहा करते थे प्रिफ्वी बन, आज से एक करोड़ सतर लाग साल पहले आइम शॉर अपने टेक्तोनिक प्लेट्स के बारे में तो सुना होगा, कि हर साल आपकी इंगली के नाखुन जिस स्पीट से ग्रो करते हैं, उतनी स्पीट से टेक्तोनिक प्लेट्स मोव करती हैं हर साल, और इन आदर वर्ड्स पूरा कान्टिनेंट मोव करता है, इसका मतल साइट है जो टेक्टोनिक प्लेट्स के मुवमेंट को स्टडी करके आपको दिखाती है कि आपका एड्रेस करोडों साल पहले कहां पर था वेब साइट पे बस आपको अपनी सिटी का नाम डालना है जैसे कि मैं 5-6 सिटी का नाम डाल रहा हूं मुंबई, केरला, लाहोरेन, कर कराची जो पाकिस्तान की सिटी है, काथमांडू जो नेपाल में है और बेजिंग जो चाइना में है अब यह सारे लोकेशन्स है आज के टाइम के हिसाब से बर लेट्स को टो जुरासिक टाइम जब भारत में इनसान नहीं डाइनोस रहा करते थे तो उस वक्त भारत का इंट्रेस्टिंग फेक्ट चाइना जो आज हमारा बड़ो सी देश है वो एकसेक्टली पृत्वी की ऑपोजिट साइट पे था हमारी ऑपोजिट साइट पे यहां पर अमेजिंग इसन इट यह वेब साइट हमें सिर्फ अपना पुराना एड्रेस नहीं पर यह भी दिखा दिखाती है कि आपके एड्रेस पर कौन से डाइनासॉर्स रहते थे एक्जामपल इंडिया में हमें टोटल 19 प्रजाती के डाइनासॉर्स के फोसिल्स मिले हैं जिनमें राहियोली सौरस एंड राजासौरस टाइनसौर्स उनके फोसिल्स हमें गुजरात में से मिलें इनिसोर्स और ड्रेगन मुह से आग निकाल सकते थे I mean किस लेवल की तूथपेस्ट यूज़ करते से हम लोग ने नमक वाली बना डाली बिना नमक वाली भी बना डाली क्या पता शक्कर वाली रिसर्च में हो हमारे दात तो फायर पूफ नहीं है और माना कि वो बहुत बड़े क्रीचर्स थे पर सबकी एक लिमिट होती है 2002 के जर्णल ओफ ओरेंसिक के रिसर्च पेपर के मताबिक हम हीमन्स के दांट 200 तू 400 डिगरी सेल्शिस पर तूट जाते हैं और 1000 डिगरी तक सारे दांट राख बन जाते हैं और डाइनसौर्स की बात करें तो वो अपने शरीर के अंदर से आग निकालते हैं और हम बायोलोजी के रूल्स तोड़ने नहीं वाले ये एज्यूम करके कि डाइनसौर्स का पेट और गला भी फायर प्रूफ था तो अब हमारे पास सिर्फ एक ही चॉइस पच्टिया वो है मिथेंगेस पृत्वी पर मौजुद सारे क्रीचर्स मिथेंगेस अपने पीछे से निकालते हैं और मिथेंगेस फ्लेमेबल होती है तो हम यह एज्यूम कर सकते कि डाइनसौर्स मिथेंगेस सिर्फ पीछे से नहीं आके से भी निकाल सकते थे और वो भी जलाकर बट वेट मिथेंगेस जो फ्लेम क्रियेट करता है उसका टेमपरेचर अराउंड दो हजार डिगरी सेल्शियस तक जाता है और यह कुछ जादा ही सीर्यस वाली हीट है एक हजार डिगरी सेल्शियस पर पूरी की पूरी हुमन बॉड़ी राख बन जाती है वोल्केन और इरॉप्शन के टाइम जो लावा बाहर निकलता है उसका टेमपरेचर भी 700 तू 1200 डिगरी सेल्शियस तक जाता है तो हम कैसे मान ले की 2000 डिगरी सेल्शियस पर भी इसके दान्त मस्त चमकिले रहता है नोट पॉसिबल इसलिए अब हमारे पास सिर्फ एक लास्ट थियरी बचती है हम हमारी पूरी जिंदिए में सिर्फ दो ही बार नए दान्त आता है फिर ये पर्मेनेंट बतीसी में से कोई एक दान्त निकल गया न तो फिर भूल जाओ बिर रेप्टाल्स और फिशिस जैसे की शार्क पॉलिफियोडॉंट्स है मतलब उनके दान्त कभी भी कितनी भी बार दूट गया तो वो वापस तो मेबी डाइनसोर्स भी पॉलिफियोडॉंट्स हो सकता है ताकि जब भी वो मुझ से आग निकले तो दान्त भी निकल आए और फिर वापस बट इमाजिन वो सिनारियो कैसा होगा I mean हमारे पास तो बतीसी है उनमें से तो कुछ डाइनसोर्स ऐसे थे जिनके पास 960 दाथ थे जैसे की हैज्रोसर्स जितनी हानी आख से नहीं होगी उससे जादा तो दाथ की बारिश से होगी बर एनिवे थैंक यू पर वाचिग दिस वीडियो ताट सिट फॉर दिस वीडियो यूट्यूब पर आए हो तो थोड़ा सा मजआ थोड़ा सा नॉलज़ ले करीजाना और जाते जाते शब्सक्राइब भी करते जाना सब्सक्राइब करते करते नोटिफिकेशन बैल भी दबाते जाना बस देससैड सी में नेक्स वीडियो एन्जाई